नमस्कार, इन्होंने आज मुझे CBI बुलाया है, थोड़ी देर में घर से निकलूंगा, पूरी मानदारी और सच्चाई से इनके सभी सवालों के जवाब देंगे, जब कुछ गलत किया ही नहीं तो फिर छपाना क्या, ये लोग बहुत ताकतवर हैं, किसी को भी जेल भीज सक बारे नेता चला चला के कह रहे हैं केजरिवाल को गिरफतार करेंगे, केजरिवाल को गिरफतार करेंगे, शायद बीजेपी ने CBI को आदेश भी दे दिया है, कि केजरिवाल को गिरफतार करना है, अब बीजेपी ने अगर आदेश दिया है, तो CBI की क्या मजाल है, फिर त को मीडिया वालों को पत्रकारों को नेताओं को व्यापारियों को द्योगपतियों को सब को धंकी देते फिरते हैं हमारी बात मानो ने तो जेल में डाल देंगे सब को जेल की धंकी देते पहले सोचता था मेरा मुल्क इतना पिछड़ा क्यों है मेरे लोग इतने गरीब क्यों है लोग अनपड क्यों है आजादी के 75 साल भी मेरे युवा बेरोज़गार क्यों है क्यों क्यों अब पता चला कि ऐसा क्यों है क्योंकि हमारे नेताओं को जनता की परवाई नहीं है हमारे नेताओं को बस 24 घंटे गंदी राजनीती करनी है हमारे ने तो बस 24 घंटे जेल में भेजने की दमकी देते रहते हैं इसको जेल में भेज देंगे उसको जेल में भेज देंगे इसको नहीं छोड़ेंगे उसको नहीं छोड़ेंगे यो लोग धंकी दे रहे हैं कि केजरीवाल को जेल में भीज देंगे भीज दो जरूर भेजो इससे क्या होगा देश की समस्यां दूर हो जाएंगी केजरीवाल को जेल में भेजने से सबको रोजगार मिल जाएगा सबको मिल जाएगी नहीं ना हाँ आपके एहंकार की संतुष्टी जरूर हो जाएगी आठ साल में मैंने दिल्ली के सारे स्कूल ठीक कर दी है 30 साल में आपने गुजरात का एक एक भी स्कूल ठीक नहीं किया एक भी स्कूल, जब आपको गुजरात में एक स्कूल में जाके फोटो खिचवाने थी, तो उसके लिए भी आपको पूरे गुजरात में एक भी स्कूल नहीं मिला, आपको टेंट में एक नकली क्लास बनाके फोटो खिचवाने पड़ी, आठ साल में मैंने दिल्ली में धेरो मोहला क्लिनिक खोल दिये अस्पताल बना दिये, सबका इलाज मुफ्त कर दिया, शांदार इलाज कर दिया पंदरा साल में मध्यपरदेश में आप से क्यों नहीं हुआ आठ साल में मैंने दिल्ली में पावर कट खतम कर दिये 24 घंटे बिजली कर दी, बिजली मुफट कर दी, 30 साल में आप से गुजरात में क्यों नहीं हुआ, क्यों, क्योंकि आपको करना ही नहीं है, आपको देश से कोई लेना देना ही नहीं है, आपकी बला से तो देश जाए भाड में, बस आपकी सत्ता बनी रहे, भारत दुनिया का नंबर वन देश बन सकता था आप जैसे नेताओं और पार्टियों ने अभी तक नहीं होने दिया अपने भ्रष्टाचार और अपनी पैसे और सक्ता की हवस की वज़े से पर अब भारत रुकेगा नहीं है दिल्ली के बाद पूरा देश खड़ा हो गया है एक एक भारतिय नंबर वन देश बनाना मेरी जिन्दगी का मिशन है अब यह एक एक भारतिय का मिशन बन गया है देश के लिए मेरी जान भी हाजिर है मैं शुगर का मरीज हूं एक एक दिन में पचास पचास यूनिट से ज्यादा इंसलिन लेता हूं इतनी शुगर होने के बावजूद ब भूखा रहेगा तो किसी हालत में जिन्दा नहीं बचेगा लेकिन मैं पंद्रा दिन भूखे रहने के बावजूद जिन्दा बच गया किसी के चमतकार से कम नहीं है भगवान मेरे साथ है आप क्यों केज़िवाल ब्रश्टाचारी है मैं पहले इंकम टैक्स में कमिशनर की नौकरी करता था चाहता जितने मर्जी करोडो रुपे कमा लेता उस नौकरी को लात मार के कई वर्शों तक मैं दिल्ली की जुग्गी बस्तियों में ने काम किया है तब तो हम राजनीती में भी नहीं आये थे दूर दूर तक सीम बनने की कोई उमीद ही नहीं थी वो देगा आप मुझे सौ बार सीब्याइडी बुलाओगे तो मैं सौ बार जाओंगा आप हम भारत के लोगों को परिशान कर सकते हैं पर अब भारत को रोक नहीं पाओगे भारत दुनिया का नंबर वन देश बनके रहेगा जैहंद